अगले दिन उनको साइकल के सवारी पर जाना चाहिए सजस्ट का मतलब होता है जब आप किसी को कुछ चीद सुझाब दे रहे होते हैं ऊजस्ट का मतल बाइच पर लेका के वह आदे घंटे पहले आगे अपने दोस्के आने सपहले और वह उनका गारण में वेट करने लेगे The author's friend inquired about his bicycle and then gave it a shake holding its front wheel and the fork जो author के दोस्ते उन्होंने बाइसे के बारे में इंक्वाइरी की पूछा बाइसे के बारे में और बाइसे को थोड़ता शेक किया उन्हों को हिलाया यानि कि साइकल को हिला दिया After a while the man took out the front wheel of the cycle और कुछ तमी के बाद उन्होंने साइकल की जो फ्रेंट जो आगे का पहिया होता है उसको निकाल दिया While the author was away for a while looking for a hammer और उन्होंने उस समय पहिया निकाला cycle का जब author कुछ time के लिए दूर थे वो हतोरी को ढूंड रहे थे तो उन्होंने उनके दोस्त ने उनके cycle का पहिया को हटा दिया The bicycle inspection and its repair work Bicycle की inspection जांच परताल और उसका repairing का काम The author insisted on putting on the various parts of cycle in place Author ने बुला कि जो अलग अलग जो parts है cycle के उनको हमें एक जगे पे रखना चाहिए But his friend wanted to check the front wheel पर जो उनका दोस्त था वो आगे का पहिया चेक करना चाहते थे He unscrewed something and from somewhere around a dozen of ball bearing came out उन्होंने unscrew का मतलब होता है पेज से खोल देना तो उन्होंने कुछ चीजों को unscrew किया और फिर उसके बाद जो ball bearings होती है वो सारी बाहर आ गई His friend insisted that the author must collect all of them as the bicycle might not be restored to its old condition उनके दोस्त ने author को बोला कि जो भी मैं इस parts निकाल रहा हम bicycle की वो आपको collect कर लिन चाहिए खटे कर लिन चाहिए otherwise मैं वापस से bicycle को पुराने condition में नहीं कर पाऊंगा Resorted का मतलब होता है किसी भी चीज को वापस condition में same जो condition थी पहले उसे condition में रख देना The author collected around 16 of them and kept them in his hat तो author ने जो 16 parts थे उनके अपने अपनी टोपी में उसको रख लिया The author's friend now started taking off the gear case और उसके बाद जो author के जो दोस्त थे फिर उनने gear case में वो उतारने लगे the author warned him not to mess up with the gear case और ने उनको वार्ण भी क्या चीताब ने दे कि वो gear case के साथ कुछ न करें but his friend said that nothing is as easy as taking off the gear case और दोस्त ने कहा कि gear case को हटाने से असान काम कुछ होई नहीं सकता है he took it off easily उन्होंने gear case को असानी से उतार लिया but had a nightmare while fixing it back to its place पर जब उनको वापस लगाने की बाता है गेर के सको बापस लगाने की बाता है तो वो उनके लिए बहुत ज्यादा कथिन हो गया nightmare का मतला होता है बुरे सपने जैसा his bicycle which was until now in good condition was now lying scattered divided in many parts जो ओधर जो उनके cycle जो की बहुत अच्छी condition में थी पर वो बहुत ही अलगला parts में डिवाइड हो रखी थी बटी हुई थी और पूरे जमीन पर वो बिखरी पड़ी थी scattered का मदध होता है बिखरा हुआ author wanted to stop his friend from causing further troubles और जो लेखक है author वो अपने दोस्त को रोकना चाहते थे और मुसीबत create करने से but he admits that he is weak at hurting others बर वो यह भी कह रहे हैं लेखक कह रहे हैं कि वो दूसरों को ठेस नहीं पहुचाना चाहते हैं अगर वो अपने दोस्त को मना करेंगे वो काम करने के लिए तो हो सकता है उनके जो दोस्त हैं उनको ठेस महुचे तो वो यह भी काम नहीं करना चाहते है देन इतना ज्यादा टाइट कर दिया ओथर के फ्रेंड ने कि वो बिल्कुल भी मूब नहीं करें चल नहीं रही थी यह देन लुजन इट अंटल इट बिकेम ट्वाइस एस लुज़ाए इतना धीला कर दिया कि वो दुगनी जितना पहले जो चैन के लंबाई थी वो से बिली हो गई हार्ड वर्क टो कलेक्टे पार्ट्स अब फाइनल देखते हैं कि जो भी पार्ट्स जो उन लोग ने हटा के रखे थे अब बहुत ही मुश्किल हो गया कि उन पार्ट्स को जोड़ना आफ्टर अप्लाइंग इस ट्रिक्स ऑन दे साइकल ऑथर्स फ्रेंस सीम इस टो बी कंटेंड़ और ना वांटे टो पुट अल दी पीसे बाक इंट दे प्लेस जितने भी सारी जीजे उनके फ्रेंड ने जितने भी ट्रिक्स अपनाई साइकल के बहुत सा डिवाइट कर दे पार्ट्स के फिर उनको वह वापस जोड़ने में लग गए तो उनके दो दोस्ते वह बहुत जादे कंटेंड़ करने लिए कंटेंड़ का मले होता है संतुष्ट और वह सारी जो चीजे थी वह एक ही जगह पर लगाना चाहते है जहां से उननने निकाली थी टूक अलोड़ टाइम एड ग्रेट एफ़र्ट और यह काम करने में बहुत सारा समय लग बहुत घंटों तक मशक्कत करने के बाद स्रगल करने के बाद फिर उनने पाइसेकल के बागी पार्स को जोड़ा फिक्स किया दी ऑथर टुक इम तो इस बाग किचन फिर जो लेखा के वो उनको किचन में लेके गाए वेर इस फ्रेंड क्लें इंसेल्फ और जहां पर उनके दोस्तों ने अपना आपको साफ किया और देन दी ऑथर सेंट इम बाग तो इस होम और इसके बाद लेक अपने अपने फ्रेंड को रोक नहीं रहते हो काम करने के लिए क्योंकि उनको लगता था कि अगर मैं ऐसा बोलूंगा तो मेरे फ्रेंड को हर्ट होगा तो यह सारा प्रोसेस करने में जो उनका ट्रिप था वहां पर बिन जा पाए So this was the story. Thank you so much for attending this session everyone. See you in the next lesson. Thank you for attending this session. Do share and subscribe to this channel for more lessons like this. Check out other video lessons by clicking on the video.